This is the next question. देखते हैं इसको कौन सॉल्व करता है पहले। आपसे क्या पूछा गया है? आपसे पूछा गया है if the price of, if the price, इसको मैं जूम कर लेता हूँ, ठीक है। If the price of wheat rises by 25%, then by how much percent much a man reduce his consumption in order to keep his budget the same as before? ठीक है, प्राइस वीट का बढ़ चुका है 25%, तो आप कितना परसेंट अपना कंजम्पशन रिड्यूस करोगे ताकि बजट में कोई, अ, अ, हेर फेर ना हो या बजट सेम रहे। ठीक है, परसेंटेज का सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन लॉजिक बड़ा अच्छा है इसमें। अच्छा, तो आपने ना कुछ ना कुछ कंजम्पशन लेना पड़ेगा, ठीक है, कुछ ना कुछ कंजम्पशन लेना पड़ेगा। Okay, so the price of wheat rises by 25%, ठीक है, तो you have to take some consumption, ठीक है, you have to take some consumption as well as the price. Suppose, uh, मैं पहले 100 रुपीज़ का, uh, सपोज 100 के जी वीट लेता था, ठीक है, I am taking the hypothetical situation, आप ये मत बोलना कि सर 100 रुपीज़ का 100 के जी नहीं आता है। Why have taken 100 100 values, क्योंकि कहीं ना कहीं, uh, it will going to be easy ना फॉर द कैलकुलेशन। तो मैंने ये ओरिजिनल वैल्यू ली है। सपोज ओरिजिनली, ओरिजिनली जो वीट था वो 100 रुपये का 100 के जी मिलता था। Now what happened, price of wheat rises by 25%, so price rises by 25%। तो प्राइस राइजेस बाय 25% का मतलब क्या है, जो वीट, जो वीट मुझे 100 रुपये का मिलता था 100 किलो, अब प्राइस बढ़ चुके हैं, तो प्राइस राइजेस बाय परसेंट को मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ because I have taken value 100 rupees. इसका मतलब अब, अब 125 रुपीज़ का कितना मिलेगा मुझे, 100 केजी मिलेगा। This you have to understand. और क्या कह रहा है आपसे क्वेश्चन में, that you have to, uh, you have to reduce your consumption in order to keep his budget the same. इसका मतलब पहले आप 100 रुपये का वीट खरीदते थे, 100 रुपये का, अभी भी आपने 100 रुपये का ही खरीदना है, ठीक है। तो अब लेकिन रेट क्या हो चुके हैं, 125 रुपीज़ का 100 केजी आता है, तो लेकिन आपको 100 केजी से मतलब नहीं है, कंजम्पशन तो कम होगा क्योंकि आपको 100 रुपये का ही खरीदना है। पहले तो 100 रुपये का 100 केजी आता था, 100 रुपीज़ का 100 केजी आता था जब, तो आप 100 रुपीज़ देते थे और आपको 100 केजी वीट मिलता था। लेकिन अब प्राइस बढ़ चुका है 25%, तो अब 125 रुपीज़ का 100 केजी आएगा, लेकिन आपके पास 100 रुपीज़ ही है, आपको लेना फिर से 100 रुपीज़ का ही है। तो जब आप 100 रुपीज़ का लोगे तो कंजम्पशन कितना घटेगा, that you have to calculate, ठीक है। ओके, तो आप 100 रुपीज़ का लो, यूनिटरी मेथड लग जाएगा यहाँ पर। अगर 125 रुपीज़ का 100 केजी आ रहा है तो 100 रुपीज़ का कितना आएगा, 100 केजी से कम आएगा, लेस, ठीक है। What is the formula for less?
Less by more into individual value, short form में लिख रहा हूँ आई वी, ठीक है। अगर हम वैल्यूज पुट करें, if you put the values, less is how much, 100 upon 125 into individual value 100 kg, ठीक है। और इसको अगर आप सॉल्व करोगे, दिस विल बी 25, 25 5 ज़ा, okay, this will be 25 4 ज़ा, so this will be 5 20 times, this will be how much, 80 kg। तो आप डायरेक्टली बता, बता सकते हो। अब आपका 100 रुपीज़ में कितना आ रहा है, 80 केजी, ठीक है। तो ओके, तो पहले आपका 100 रुपीज़ में कितना आता था, 100 केजी। अब आपका 100 रुपीज़ में कितना आ रहा है, कितना आ रहा है, 80 केजी, ठीक है। तो ये जो कंजम्पशन है ना आपका, ये कंजम्पशन रिड्यूस हो चुका है। और ये कितने परसेंट से रिड्यूस हुआ है, क्योंकि हमने 100 केजी लिया है, so it has been reduced by 20% directly, ठीक है। यहाँ पर आप डिक्रीजिंग परसेंटेज निकालोगे और decreasing percentage is equal to decreased value, तो 20 केजी डिक्रीज हुआ है upon larger value is 100 into 100 when you will do, you will get your answer 20%, ठीक है। So 20% is the right answer.